नमस्कार दोस्तों, मैं हूं KanchanShukla और एक छोटी सी कहानी मैं आपको सुनाऊंगी। एक बार एक राजा अपनी प्रजा की परीक्षा लेने के लिए सोचता है और रास्ते के बीचों बीच में एक बड़ा सा पत्थर रखवा देता है। वो सोचता है कि वो देखना चाहता है कि कौन ऐसा व्यक्ति है जो इस रास्ते से बीच से पत्थर हट हटा के किनारे रखेगा। राजा कुछ दूरी पर जाकर वहीं पर छिप कर देखने लगता है अपने सिपाहियों के साथ। तो वहाँ से बहुत सारे राहगीर निकलते हैं और पत्थर को देखते हैं और किनारे से निकल जाते हैं। और कुछ राजा के जान पहचान वाले भी निकलते हैं और वो भी पत्थर को देखते हैं और निकल जाते हैं साइड से। कुछ लोग होते हैं अपने को क्या करना है, पड़ा है तो पड़ा है। उसके बाद जो है एक जो मतलब कुछ लोग तो ऐसे भी आते हैं जो राजा की ही बुराई करते हैं कि कैसा हमारा राजा है, देखो जरा, और बीच में पत्थर पड़ा है और हटा भी हटवा भी नहीं सकता है। उसके बाद एक वहाँ से किसान जा रहा होता है, वो अपना सामान लिए होता है और थोड़ी देर वो पत्थर को देखता है, सोचता है कि बीच में पत्थर पड़ा है और सबको आने जाने में कष्ट होता है, इसको किनारे हटा देना चाहिए। फिर वो सामान नीचे रखता है और पत्थर को जो है धीरे से खसकाता है कि पत्थर बहुत भारी होता है, नहीं खिसकता है। थोड़ी और कोशिश करता है और पत्थर को जो है धीरे धीरे खिसकाता है, खिसकाते खिसकाते किनारे कर देता है। वो वापस आता है अपना सामान उठाने के लिए, जैसे ही झुकता है और देखता है जहाँ पे पत्थर पड़ा था वहाँ पर एक पोटली पड़ी होती है। पोटली को उठाता है, पोटली में ढेर सारे सोने के सिक्के होते हैं और एक छोटी सी चिट्ठी भी होती है। तो वो चिट्ठी जो है पढ़ता है और चिट्ठी में लिखा होता है कि जो भी ये पत्थर हटाएगा उसके ये सोने के सिक्के उसके हो जाएंगे। और मैं ये देखना चाहता था कि कौन ऐसा व्यक्ति है जो ये पत्थर हटाएगा और सफलता तक पहुंचेगा। तो दोस्तों, कहानी का सार ये है कि ऐसे ही हमारी ज़िंदगी में बहुत सारे असफलता के पत्थर पड़े हुए हैं। अगर पत्थर अगर आप पत्थर हटा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर पत्थर नहीं हटा रहे हैं ना तो आज से ही कोशिश करिए और यकीन मानिए अगर आप कोशिश करेंगे ना तो एक ना एक दिन सफलता आपको ज़रूर मिलेगी और आप जो चाहते हैं ज़िंदगी में वो आपको ज़रूर मिलेगा। तो बस ऐसे ही कहानियाँ सुनते रहिए। अगर कहानियाँ अच्छी लगती हैं तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट ज़रूर करिए। धन्यवाद।